हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है frequency shift keying यानी FSK। तो आज हम पढ़ेंगे FSK के बारे में। तो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि इस टॉपिक में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। So what we will learn in this lecture. First है what is FSK, second है FSK modulator यानी जनरेशन मेथड, थर्ड है ब्लॉक डायग्राम, एंड जो फोर्थ है application, एंड फिफ्थ है एडवांटेजेस एंड disadvantages. तो सबसे पहले देखते हैं कि FSK क्या होता है। What is FSK। तो FSK के बारे में मैंने अपनी पिछली वीडियो में ही बता रखा है, तो एक बार मैं आपको फिर से रिवाइज करवा देता हूँ कि FSK क्या होता है। FSK यानी frequency shift keying is a type of frequency modulation in which the frequency of the carrier signal varies according to the digital signal change. मतलब जो frequency of the carrier signal होती है, यानी जो करियर सिग्नल की फ्रीक्वेंसी होती है वो हमारी digital सिग्नल के अकॉर्डिंग जो है चेंज होती है। तो ये होता है हमारा frequency shift keying. अब हम देख लेते हैं इसकी वेव फॉर्म। तो ये इसकी वेव फॉर्म है। ऊपर आप देख रहे हैं ये वाली हमारी जो है डिजिटल सिग्नल है, एंड जो नीचे वाला है वो हमारा FSK modulated output wave है। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो FSK modulated output wave है ये हमारी आती कैसे है, यानी जनरेट कैसे होती है। ठीक है, तो FSK can be represented by following mathematical equation. S, तो जो पहली है वो है ST equal to A cos 2 pi f1 t for binary 1, यानी जो ऊपर वाली है, जो ये वाली है वो बाइनरी 1 के लिए है, एंड जो नीचे वाली है ST equal to A cos 2 pi f1 t for binary 0, ये वाली हमारी बाइनरी 0 के लिए है। तो ये था FSK। अब हम देखेंगे इसका जनरेशन मेथड, कैसे हम FSK को जनरेट करते हैं। FSK modulator, तो ये हमारा FSK modulator होता है, ये इसका ब्लॉक डायग्राम है। अभी हम पढ़ने वाले हैं कि जो इसकी वर्किंग है वो क्या होती है, कैसे ये वर्क करता है, कैसे हमें हमारी FSK modulator wave मिलती है। तो एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं हम। तो सबसे पहले क्या होता है, हमारे पास दो ऑसिलेटर रहते हैं F1 and F2। ये क्या करते हैं, कंटिन्यूसली हमारी जो है high frequency and low frequency generate करते हैं। अब ये होता है हमारा बाइनरी मैसेज। यहाँ से हम देते हैं 1 and 0 1 and 0, यानी high low high low high low हम देते रहते हैं FSK transmitter को।
To avoid abrupt phase discontinuities of output waveform during the transmission of message, a clock pulse is applied to the both oscillator internally. अब जो है abrupt phase discontinuities को हम eliminate करने के लिए जो है एक internally clock pulse apply करते हैं इस सर्किट पे, ठीक है। अब उसके आगे क्या होता है, उसके आगे क्या होता है, जब हम 1 देते हैं तो सपोज कीजिए कि जो F1 है वो हाई फ्रिक्वेंसी है एंड हमने यहाँ से जो है 1 सिग्नल दिया, तो जो F1 की फ्रिक्वेंसी है वो सेलेक्ट हो जाएगी एंड जो है आगे पास हो जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया F1 के केस में। अब हम देखते हैं F2 के केस में। अब मान लीजिए कि हमने F2 जो है वो सपोज कर लीजिए कि लो है एंड हमने यहाँ से 0 इनपुट दिया, तो जो है F2 की जो फ्रिक्वेंसी है वो सेलेक्ट हो जाएगी एंड आगे पास हो जाएगी। तो ये है FSK modulator, ये है इसकी वर्किंग, ठीक है। The binary input sequence is applied to the transmitter, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया जो बाइनरी मैसेज है हमारा वो अप्लाई करते हैं हम ट्रांसमीटर पे एंड जो है फ्रिक्वेंसी वो चूज़ होती है अकॉर्डिंग टू the इनके इन फ्रिक्वेंसी यानी F1 and F2 की फ्रिक्वेंसीज के हिसाब से, ठीक है। तो एंड और लास्ट में हमें मिल जाता है हमारा FSK output. और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो F1 and F2 है नियरली इक्वल रहते हैं, यानी ज़्यादा इनमें अंतर नहीं होता, बहुत कम अंतर होता है इनमें। तो ये था हमारा FSK modulator and ये कैसे काम करता है ये मैंने आपको बताया इस वीडियो में। लेकिन अगर आपका फिर भी कोई डाउट रह गया हो तो आप नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा। तो होप करता हूँ कि आप लोगों को समझ आया होगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। सॉरी, इसकी मैं application बताना तो आप लोगों को भूल ही गया, तो इसकी application देख लेते हैं अब। It is used on voice grade line for data rate up to 1200 bps यानी bit per second. It is used for high frequency radio transmission from 3 to 30 megahertz. Third है it is also used in coaxial cable based on LAN यानी local area network at higher frequency. Coaxial cable में भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं जो है हमारी लेन पे बेस्ड होती है, यानी लोकल एरिया नेटवर्क पे बेस्ड होती है। अब हम देख लेते हैं इसकी एडवांटेजेस एंड disadvantages. तो सबसे पहले एडवांटेजेस देख लेते हैं। तो जो सबसे पहली है वो है it has lower probability of error, यानी जो इसमें एरर होते हैं वो बहुत कम होते हैं। सेकंड है it provide high SNR यानी सिग्नल टू नॉइज़ रेशियो, तो इसका जो है बहुत हाई होता है।
थर्ड है it has higher immunity to noise due to constant envelope, hence it is robust against variation in attenuation through channel. तो जो इसकी जो है नॉइज़ इम्यूनिटी और इम्यूनिटी टू नॉइज़ रहती है बहुत कांस्टेंट रहती है, ठीक है, कांस्टेंट एनवलप की वजह से हाई रहती है, तो इसीलिए ये रोबस्ट होता है। जो फोर्थ है वो है FSK transmitter and FSK receiver implementation are simple for low data rate application. तो ये थी इसकी जो है एडवांटेजेस। अब देख लेते हैं हम इसकी disadvantages. तो जो सबसे पहली है वो है it uses larger bandwidth compare to the other modulation techniques such as ASK and PSK, hence it is not bandwidth efficient. तो ये इसकी एक disadvantage है कि इसमें जो है बैंडविड्थ बहुत ज़्यादा रिक्वायर होती है, बैंडविड्थ की जो है रिक्वायरमेंट है बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए ये बैंडविड्थ एफिशिएंट नहीं होता। तो ये इसकी एक सिंगल disadvantage है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video. अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें।